नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचित दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत ही महत्वपून जानकारी ले करके आप सभी आम को तो बहुत पसंद करते हैं लेकिन हर मौसम में ये नहीं मिल सकता है लेकिन आम की पत्तियां ऐसे चीज हैं या ऐसे और शदी हैं जो कि आपको सालों भर मिल सकती हैं तो आईए आज हम सभी आम की पत्यों से किन किन बिमारियों का इलाज कर सकते हैं और क्या क्या फायदे हो सकते हैं इस बारे में जानते हैं हर किसी को आम खाना पसंद होता है इसमें कोई संदेह नहीं है कि फलों का राजा आम स और उपचारी कुनों से भरी हुई होती हैं आम के पत्ते लाल या बैंगनी होते हैं जब ये पत्ते कुमल और नए होते हैं तो एक गहरे हरे रंग और हलके नीले रंग के होते हैं ये पत्ते विटामिन सी विटामिन बी और विटामिन ए में समरिध्ध हैं ये पत्ते विभिन अन्य पोशक तत्वों में भी सम्रिध्ध होते हैं आम के पत्ते में शक्तिशाली इंटियोक्सिडेंट गुन होते हैं क्योंकि वे फ्लेनोनोईड्स और फिनोल की उच्चे सामगरे रखते हैं आपने अधिकतर आम के पत्तों का इस्तेमाल पूजा पाठ के लिए किया होगा लेकिन आम के पत्तों का सिवन करने से आप स्वास्थे से जुड़ी होई कई बिमारियों से छोटकारा पा सकते हैं तो आईए जानते हैं कि आम के पत्तों से किन किन बिमारियों को हम दूर भगा सकते हैं सबसे पहले तो आम का पत्ता डाइबिटीज रोग में रामबान इलाज की तरह कारे करता है मधुमेह के उपचार के लिए आम के पत्ते बहुत ब्योगी होते हैं आम के पेर की कूमल पत्यों में एंथोकाइनाइडीस नामक टैनिन होता है जो प्रार्यमभिक मधुमेह के इलाज में मदद करता है पत्यों को सुखा कर पीस लें और उस पावडर का उपयोग करें यह मधुमेह की रक्त नलिकाओं के रोग और मधुमेह के रेटिनुपैथी क का इलाज करने में भी मदद करता है आमके पत्य इस उदेश्यक के लिए बहुत अच्छे हैं रात भर एक कप पानी में पत्यों को भिंगोएं मधुमेह के लक्षणों को दूर करने के लिए इस पानी को च्छान कर पिएं यह हाईपरगलेसेमिया का भी इलाज करने में प्रारीकोजन के संशलेशन को प्रोथ साहित करने के लिए इंसुलीन के साथ सहक्रियात्मक्ता करता है जिससे की आपका मधुमीह कंट्रोल में आ जाता है। इसके अलावा आप आम के पत्तों का उप्योग रक्त चाप को कंट्रोल करने के लिए भी कर सकते हैं ये पत्ते रक्त चाप को कम करने में मदद करते हैं क्योंकि इन में रक्त चाप को कम करने वाले गुन होते हैं या रक्त वाहिकाओं को मजबूत करने और वेरिकाज नसों की समस्या का इलाज करने में सहायता करते हैं आम के पत्तों के लाव आपकी चिंता को दूर रखने में भी कारगर होते हैं चिंदा के कारण बेचैनी से पिडित लोगों के लिए आम के पत्ते एक अच्छा घरेलू उपाय प्रदान करते हैं नहानिक के पानी में दो से तीन गलास आम के पत्तों से बनी चाय डालें इससे सुस्ती का इलाज होता है और शरीर ताजा महसूस करता है आम के पत्ते के गून आपके किड्नी स्टोन को भी दूर भगा सकते हैं आम के पत्ते गुर्दे की पत्तरी और पित्त की पत्तरी का इलाज करने में मदद करते हैं आम के पत्तों के पाउडर का दैनिक सेवन जो की चाया में सुखाय गए हों ये ध्यान रखें कि पत्ते छाय में सुखाय हुए हो इनका आप नियमित रूप से उपयोग करें रात में एक गलास पानी में पाउडर मिला कर रखें इसमें स्टोंस को तोड़ने और उन्हें बाहर निकालने में मदद मिलती है आमके पत्तों का सिवन है खांसी का देशी इल थोड़ा शेहद के साथ पानी में आमके पत्तों को उबाल कर कारहा त्यार करें या कारहा पीने से खांसी को प्रभावी धंग से ठीक करने में मदद मिलती है या आवाज हानी यानि कि गला बैठने पर का सबसे अच्छा इलाज माना जाता है इसके आलावा ये पेचिस में भी बेहद लाफकारी सावित होता है आमके पत्ते पेचिश यानि कि खून बहने वाली पेचिश के इलाज में बहुत मदद करते हैं चाया में सुखा कर पत्तों का पाउडर तयार कर लीजिए फिर रोजाना पानी के साथ दो से तीन बार इस पाउडर का सेवन कीजिए इसक कान दर्द से रहत प्राप्त कर सकते हैं आमके पत्तों से निकाले जाने वाले रस का एक चमच कान का दर्द से रहत देता है रस का उपयोग करने से पहले रस को थोड़ा सा गर्म कर लें इसके अलावा जले हुए का घरेलू उपचार है आमका पत्ता जली हुए तवचा पर जले हुए आम के पत्तों की एक मुठी राख को प्रभावित छेतर पर लगाएं इससे तुरंत रहत मिलती है इसके उपयोग के बाद घाओ की जलन में भी रहत मिलती है इसके साथ साथ ये हिचकी को रोकने का घरिलू उपाय है यदि आप हिचकी और गले की समस्यां का इलाज करने में मदद करेंगा इसके साथ साथ तौमक टोनिक है आम का पत्ता गरम पानी में कुछ आम के पत्ते डालें एक ढ़कन के साथ कंटेनर बंद करें और इसे रात भर ऐसे ही छोड़ दें अगली सुबह पानी को फिल्टर करें और इसे खाली पेट पीएं इसका नियमित सेवन एक अच्छे पेट टॉनिक के रुप में कारे करता है और विभिन पेट की बिमारियों को रोकने में मदद करता है चुकि आम के पेण के पत्ते पूरे साल उपलब्द होते हैं घरेलू उ का उप्योग करना आसान है एंटियोक्सिडेंट और गुन रोधी गुन विभिन बिमारियों का कुशलता पुर्वक इलाज करते हैं तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि आप सभी आम तो खाते ही हैं आप सभी को बहत पसंद हैं लेकिन आम के पत्तों का भी अगर आप सेव दोस्तों